हमारी टेस्टी और कलर्फूल ट्रैफल बिल्कुल रैडी है अब हमें एक ग्लास भी त्यार कर लेंगे बिस्मिल्ला रख्मान ओराहीम असलाम अलेकूम तो कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल लहोरी फूड सीकरट आज बदलते मोसन के साथ एक बहुत ही मीठी और ठंडी डीश लेके आपके सामने हाजिर हूँ जो है मज़ेदार सा ट्रैफल जो बनाना भी बहुत एज़ी है और खाने में बहुत ही टेस्टी होता है तो आईए स्टार्ट करते हैं जैली बनाने के लिए हमने दो काप पानी बॉइल की है पानी हमारा बॉइल हो चुक है जैली हमारे पास ग्रीन और रेड कलर में है ये हाफ-हाफ पानी हम अलग-अलग प्लेटों में डालेंगे इस तरह से इसको अच्छी तरह से इसमें हल कर लेंगे पानी में पानी फुल गरम होना चाहिए अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है अब हम ये रैड लेंगे दूसरे में ये डालेंगे और इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे जैली हमारी अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है इसको अब हम साइड पे करेंगे ताके ये ठंडी होके अच्छी तरह से जम जाए ये हमारे पास एक लीटर दूद है दूद को हमारे बॉयल और आ चुक है अब हम इसमें चिन्नी शामिल करेंगे एक कप और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे जितनी देर में हमारी चिनी दूद में मेल्ट होती है यह हमारे पास वनीला फ्लेवर में कस्टर है फॉर से फाइफ टेबल स्पून आप किसी भी फ्लेवर में यूज कर सकते हैं जो आपको पसान दो इसमें हमें कप दूश शामिल करेंगे और इसको आइस्ता इस्ता मिक्स करेंगे ताके इसमें लंज ना बने इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे आप पिस दूद की जगां पानी भी शामिल कर सकते हैं इसमें अच्छी से मिक्स हो चुका है देखें इसमें कोई लंज नहीं है अब हम इसमें इसको दूद में आइस्ता इस्ता शामिल करेंगे और चमच को मसलसल हलाते रहेंगे इसको इतना पकाएंगे के ये थोड़ा सा गाड़ा हो जाए फ्लेम लो रखेंगे जब कस्टर इतना गाड़ा हो जाए इस टाइम पे फ्लेम को आफ करेंगे चिन्ई आप अपनी मर्जी के मताबिक भी टाल सकते हैं काम या ज्यादा बादों फिर कैंदे ने एक काप दस्यासी ते ही पाया है कोई कैंदा ज्यादा हो गई या कोई कैंदा काटा हो गई ये अब इसको हम साइड पे करेंगे ठंडा होने के लिए उसके बाद जब ये ठंडा हो जाएगा कस्टर हमारी जैली भी ठंडी हो जाएगी तो बाकी चीज़ें बाद में हम शामिल करेंगे गरम कस्टर में कभी भी चीज़ें शामिल नहीं करनी चाहिए जैली हमारी ठंडी हो चुकी है जैली को हम इस तरह से क्यूपस में काट लेंगे यह हमारे पास सीजन के फूरूट है जिसमें चैला ली है, हमने सेब और स्टाबरी का सीजन है, स्टाबरी ली है आप कोई भी फूरूटी इस्तमाल कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो हुई है हमारे पास fruit cake है सबसे पहले हम dish में इसकी layer लगाएंगे cake की हमने layer लगा लिए अब यह fruit इसके उपर डालेंगे सबसे पहले हम save डालेंगे थोड़ा सा इसको फ्ला देंगे इसके उपर kela डालेंगे अब इसके उपर यह jelly डालेंगे इसके ओपर कस्टर की लेयर लगाएंगे इसको इस तरह से प्ला देंगे अब सबसे लास्ट में हम स्टाबरी लगाएंगे इसके ओपर हमारी टेस्टी और कलरफूल ट्रैफल बिल्कुल रेडी है अब हम एक गलास भी त्यार कर लेंगे इस तरह से ये इसमें केक डालेंगे इसके ओपर फ्रूट्स डालेंगे जैली के लेयर लगाएंगे हमारी मज़ेदार ठंडी और मिठी डिश बिल्कुल रेडी है आप भी इसको जरूर ट्राइ कीजिएगा और हमें कमेंट्स में बताइएगा कि आपको हमारी ये रेस्पी कैसी लगी है अगर आपको हमारी ये रेस्पी पसंद आया है तो काइंडली हमारे चैनल को लाइक, शियर, सबस्क्राइब करें और दुआओं में याद नटकें मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ अल्ला हाफिस